Hello friends, welcome back to our YouTube channel Northeast vloggers. आज मैं आप सभी लोगों को हमारे गिबन के इस सेकेंड एपिसोड में स्वागत करता हूं। आज हम लोग इस एपिसोड में खासकर जोरहाट से किस तरीके से हम लोग गिबन पहुंच सकते हैं और वहां पहुंचकर मेन जो उनका एंट्रेंस है वहां तक का जो दो किलोमीटर का हिस्सा है प्लस उनका जो रेस्ट हाउस है उस हिस्से के बारे में हम लोग खासकर जानेंगे। आज गिबन के अंदर जाने से पहले किस तरीके से हम उस जगह का मज़ा ले सकते हैं, आइए देखते हैं। तो दोस्तों, अगर आप Gibbon wild life sanctuary घूमने के लिए आना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले जोरहाट आना होगा। तो आपका नियरेस्ट एयरपोर्ट जोरहाट ही रहेगा, जहां से 25 किलोमीटर होता है Gibbon wild life sanctuary. और आप अगर रेल से आना चाहते हैं तो नियरेस्ट स्टेशन जोरहाट और मरियानी है, जहां से 22 किलोमीटर या फिर 4 किलोमीटर होगा सेंचुरी। और वहाँ से आगे मरियानी से चलते ही आपको, अगर हम लोग स्ट्रेट चलते हैं तो ये रास्ता सीधा नागालैंड को जाता है, तो हम लोग लेफ़्ट लेंगे यहाँ से। यहाँ से आगे अगर आप बाई रोड आना चाहते हैं गिबन तक तो आपको सबसे पहले गुवाहाटी पहुंचनी होगी, फिर वहां से भाया जोरहाट होते हुए 330 किलोमीटर की दूरी तय करके ये भोगदोई रिवर क्रॉस करते हुए आप Gibbon wild life sanctuary पहुंच सकते हैं। Gibbon wild life sanctuary के पास पहुंचते ही आपको लेफ्ट साइड में कठलगुड़ी टी स्टेट का ये बहुत बड़ा फैक्ट्री दिखेगा। ये एक बहुत बड़ा टी स्टेट है जो गिबन से सटा हुआ है एकदम। इस सेंचुरी में सात प्रिमिटिव एप्स के अलावा इकतालीस अलग अलग प्रजाति के मैमल्स पाए जाते हैं, जहां हाथियां भी शामिल है। यहां आपको जायंट मालायन स्क्विरल भी मिल जाएगा। आप जब भी यहाँ आओगे आपको काफ़ी अच्छा लगेगा, क्योंकि जंगल में हर दिन हर चीज़ नया होता है। यहाँ से थोड़ी दूर चलते ही गिबन के लिए अंदर जाने का ये रास्ता आ गया जो दो किलोमीटर का है। तो इस रास्ते में हम लोग रुक रुक के चलेंगे और इस रास्ते में क्या क्या चीज़ें पाई जाती है आप लोगों को भी दिखाएंगे और हम भी इस जगह का मज़ा लेंगे। तो रास्ते के बगल में ही ये उनका एक नया चेक पोस्ट है। अंदर की ओर मुड़ते ही आपको जंगल की आवाज़ें सुनाई पड़ने लगेंगी। बहुत अच्छा लगता है, ऐसा लगता है मानिए मन काफ़ी शांत हो गया। हमेशा तनाव में रहते हैं काम के बीच, वहाँ से हट के अगर आप यहाँ आते हो तो काफ़ी अच्छा लगता है। जब भी आप यहाँ रुक रुक के आगे चलोगे तो आपको कई प्रकार की तितलियाँ देखने को मिलेंगी। और ये मेरी छोटी बेटी है अराइना, तितलियों के साथ खेलती हुई एक छोटी सी तितली को इसने हाथ में उठाने का काफ़ी प्रयत्न किया और अंततः यह हाथ में आ गई। तो आप देख सकते हैं। तो ये तितलियाँ स्किन की नमी के कारण काफ़ी देर तक साथ रहती है और गिनती के अनुसार यहाँ 210 प्रजाति के BUTTERFLIES पाई जाती हैं। लेकिन अगर आप यहाँ हर सीज़न में आते रहेंगे तो आपको पता लगेगा उससे कई ज़्यादा प्रकार की पाई जाती है।
तो आइए आगे बढ़ते हुए यहाँ पाए जाने वाले कुछ चीज़ों से रूबरू होते हैं। ये फ्रेश वाटर क्रैब है जो काफ़ी एंडेंजर्ड स्पीशीज़ों में से एक है। ये फ्लफी टीट बटरफ्लाई है जिसकी पूंछ काफ़ी लंबी होती है। ये बहुत ही एक सुंदर बटरफ्लाई है जिसका नाम कांस्टेबल है। इसका रंग देखते ही बनता है और ये बहुत ही सुंदर छोटी सी आपके अंगूठे के नाखून के बराबर साइज़ की ये एक छोटी सी तितली है जिसका नाम कॉमन पेरोट है। ये वही कॉमन टीट है जिसको अब इस बार मेरी बड़ी वाली बेटी अन्वेषा हाथ में उठाई हुई है। तो इस तरीके से आप जब भी आगे बढ़ोगे इस इलाके से होते हुए रुक रुक कर आपको कई प्रजाति की तितलियाँ यहाँ देखने को मिल जाएंगी जो सचमुच देखते ही बनता है। तो यहाँ तितलियों के साथ 250 से ज़्यादा प्रकार की चिड़िया भी पाई जाती है। बहुत ही सुंदर सुंदर चिड़िया आपको यहाँ देखने को भी मिल जाएंगी। लेकिन चिड़ियों के लिए आपको काफ़ी ट्रैकिंग करनी होगी। जंगल के अंदर जाकर शांत वातावरण में सुबह के माहौल में आप उनको देख सकते हैं। यहाँ जंगल के बीच अंदर जाते हुए ये कुछ लोकल बच्चे हमें खेलते हुए मिले। हेलो सुनो, क्या नाम है तुम्हारा? यहाँ गिबन दिखा तुम लोगों को? हाँ?
এইফালে ঘৰ আছে পলস্তৰ ঘৰ।
<laughs> बच्चे अपने ही धुन में मग्न हैं। यहाँ इस जंगल में इन छोटी छोटी तालाबों में कई अनेक प्रकार के जीव आपको मिल जाएंगे। थोड़ी ही दूर आगे जाने पर हमें हाथी का कच्चा गोबर मिला, जिससे ये पता चलता है कि थोड़ी ही देर पहले यहाँ से जंगली हाथी गुजरा होगा। मन ही मन थोड़ा डर भी लगा, फिर भी आगे बढ़ते हुए आइए कुछ और चीज़ों के बारे में जानते हैं। ये एक बहुत ही सुंदर बटरफ्लाई है जिसका नाम है मैगपाई क्रो। काफ़ी सुंदर है इसकी पंख और ये काफ़ी सुंदर छोटी भूरी रंग की पुंछी नेलो है। ये भी एक बहुत सुंदर बटरफ्लाई है। और यहाँ से आगे बढ़ते हुए, ओहो ये क्या गया, इतना बड़ा सा बटरफ्लाई। ओहो, काफ़ी बड़ी बड़ी BUTTERFLIES यहाँ पाई जाती हैं। ये जगह फोटोग्राफी के लिए बहुत ही बेहतरीन जगह है। यहाँ जब भी आप आओगे बहुत ही अच्छी तरीके की फ़ोटोज़ आपको यहाँ मिल जाएंगी। यहाँ आपको सौ से ज़्यादा प्रकार की मकड़े मिल जाएंगे। ये सिग्नेचर स्पाइडर है जो बहुत ही सुंदर और अलग प्रकार का है। आगे ये एक कॉमन टीट है जो हाथ में लिया हुआ था, ये उसका ऊपर का हिस्सा है जो नीले रंग का होता है। दोबारा ये हाथ में लेती हुई अन्वेषा ने ये पर्पल सफ़ायर को इस बार उठाया हुआ है। ये भी एक बहुत ही सुंदर बटरफ्लाई है। और ये पेरिस पीकॉक नाम का एक बहुत ही सुंदर हरे रंग का बटरफ्लाई है जिसके बैक साइड में नीले रंग की दाग होती है। ये एक छोटी सी बटरफ्लाई है जिसका नाम स्नोफ्लेट है। ये भी बहुत सुंदर है। इस तरीके के अनेक BUTTERFLIES के साथ यहाँ आपको 2009 के सेंसस के अनुसार करीबन 26 फैमिलीज़ गिबन के मिल जाएंगे, जिसकी कुल संख्या यहाँ करीबन 106 से अधिक है।
और इस तरीके से रुक रुक कर चलने पर आपको यहाँ अनेक प्रजाति के जीव जंतु मिल जाएंगे, जिसमें से एक बहुत ही सुंदर प्रजाति है ये देखिए, ये जायंट मालायन स्क्विरल है। ये बहुत ही बड़ी गिलहरी है, लगभग पाँच गुना बड़ी होती है एक बिल्ली के साइज़ से, और इसकी पूंछ काफ़ी लंबी होती है। आप जब भी यहाँ आओगे तो इस गिलहरी को जब भी आप देखना चाहोगे तो इसकी हरकतें तो देखते ही बनती है सचमुच। तो धीरे धीरे आते हुए अभी हम लोग लगभग गिबन के मेन एंट्रेंस के पास पहुंच चुके हैं। यहाँ आपको इन जीव जंतुओं के साथ करीबन डेढ़ सौ से ज़्यादा प्रकार के आयुर्वेदिक औषधि वाले पेड़ पौधे भी मिल जाएंगे। और आप ध्यान से इन जगह में घूमोगे तो आपको ये छोटी छोटी बेड़ियाँ देखिए, ये पत्तों के नीचे लगी हुई है लाल लाल बेड़ियाँ, ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है। तो ये आप यहाँ से तोड़कर खा सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बेरीज होती है ये। इस जगह में जब भी आप पहुँचोगे तो आपको दाहिने साइड में चाय की बागान और बाएं साइड में जंगल के बीचों बीच से गुजरता हुआ रेल की पटरी आपको दिखाई देगी, जिसमें से अभी ये एक रेल आने वाली है।
পাৰ হ'ব দেই।
इस जंगल के बीचों बीच से गुजरती हुई इस ट्रेन के कारण कई बार जानवरों के साथ एक्सीडेंट भी हुआ है और कई जानवर मारे भी गए हैं। ये बढ़ते हुए गिबन पहुंचते ही आपको ये जायंट वुड स्पाइडर मिल जाएगा। ये बहुत ही बड़ा मकड़ी होता है, ये एक्चुअली फीमेल मकड़ी है, ये थोड़ा पॉइजनस भी होता है। और धीरे धीरे गाड़ी पार्क करने के बाद जब आप इस लेफ़्ट साइड के रास्ते से आप आगे बढ़ने लगोगे तो आपको पता लगेगा ये रास्ता उनके रेस्ट हाउस की ओर जाता है। ये मेन एंट्रेंस से थोड़ा साइड में है, लेफ्ट में। ये बहुत ही रिच बायोडाइवर्सिटी वाला इलाका है। इस हिस्से से जब आप गुजरोगे तो भी आपको यहाँ कई अनेक प्रकार के कीड़े मकोड़े दिखाई देंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक बटरफ्लाई का कैटरपिलर है, बहुत ही सुंदर रंग है इसका। और ये स्लेंडर लिजर्ड बीटल है। इस बीटल के भी आपको कई प्रजाति यहाँ मिल जाएंगे। तो धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए आपको ये रेस्ट हाउस दिखेगा। आप देख सकते हैं रेस्ट हाउस के साइड में हरे रंग का ये यहाँ का जो बीट ऑफिसर है फॉरेस्ट का, ये उनका रेसिडेंस है, साथ में सटा हुआ है। यहाँ रेस्ट हाउस में सुविधाएं कम है, पर आप शांति से रात यहाँ गुजार सकते हैं। ये जो जायंट वुड स्पाइडर यहाँ पाया जाता है, इसकी फीमेल की साइज़ काफ़ी बड़ी होती है और मेल की साइज़ काफ़ी छोटी होती है और लाल रंग की होती है। और ये आप देख सकते हैं ये मॉथ का एक कैटरपिलर है। और यहाँ आपको आसपास कई और प्रकार के, जैसे कि ये एक मिल्कवीड की प्रजाति है, कई अन्य प्रकार के कीड़े मकोड़े मिल जाएंगे। आप मेन एंट्रेंस की ओर ना जाकर अगर पीछे मुड़कर थोड़ा चलें तो आपको ये रेल की पटरी सामने नज़र आएगी। इस इलाके में अक्सर आपको कैप्ड लंगूर और स्टम्प टेल मैकेक मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं ये स्टम्प टेल मैकेक की एक तस्वीर मिस्टर पार्सो बरबरा जी ने खींचा था ये। इस इलाके में आपको रिसेस मैकेक भी दिखाई देगा, लेकिन स्टम्प टेल मैकेक काफ़ी कम नज़र आता है बाकी दोनों के मुकाबले। ये आप देख सकते हैं रेलवे ट्रैक है जंगल के बीचों बीच से जाता हुआ, जिससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है इस जंगल को। तो हमारे आने वाले अगले गिबन के एपिसोड्स में आपको यहाँ पाए जाने वाले और बहुत सारी खूबसूरत चीज़ों से आपकी रूबरू करवाएंगे। इसी वादे से आज के लिए बस इतना ही।
तो गाइस ये था आज का हमारा गिबन का व्लॉग।
अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा,
नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साइड में जो बेल आइकन है वो भी दबा दीजिएगा।
तो मिलते हैं हम आपको हमारे अगली वीडियो में,
तब तक के लिए बाय बाय।